जै मातादी मित्रो मेरा नाम पंडित प्रकाश जोसी स्वागत है मेरे यूट्यूब फेस्बुक चैनल एश्टो आज में मित्रो आज हम चर्चा कर रहे हैं कुम्ब राशी की मंथली राशी फल की कैसी होगी उनकी धनकी, स्वास्ते की, परिवार की स्थती, उनके दामपत्ते जीवन की स्थती और क्या ग्रे गोचर रंग लाएंगे अप्रेल के महिने में यानि अप्रेल कुम्ब राशी का कैसा रहेगा हाला कि उनके ओपर साड़े साथ ही चल रही है थोड़ा सा कठिनाई वाला समय चल दा है लेकिन अप्रेल का महीना क्या इनको रहात देगा इसके बारे में चर्चा करेंगे और मंगल शनी कुम्म राशी के अंदर ही विराज माहने इसका क्या प्रभाव रहे गा इसका करेंगे को अपरेल में इसके बारे में चर्चा करेंगे साथ ही साथ सूरिय राहू यानि ये तीन ग्रहों की यूती आपके धन भाव में बैठी है यानि धन के लिए यह जो महिना है कुछ सावधानी वाला है कुछ इन्वेस्टमेंट में आपको भई कुम्राशी वालों को सावधानी कर लेना उसका क्या लाब होगा और बुद्ध और गुरु यह दोनों के दोनों आपके वहसे ब्रस्पति की नवम द्रिष्टी आपके लक पर यानि लक आपका साथ्वे आसमान में रहेगा भाग्य आपका जागरित होगा रभाग्य से बहुत सारी चीज़े मिलेगी इसके बारे में इस कारिकरम में चर्चा करेंगे चलिए पहले 11 घटना के बारे में चर्चा कर लेते हैं सबसे पहले पहली घटना के बारे में बात कर लेते हैं तो पहली घटना होगी स्वास्तिय पे तो स्वास्तिय में अप्रेल के मैंने में मं जो पेट की समस्या चल रही हाथ पेरों में दर्द की समस्या आपको चलेगी जिसके लिए आप सकती से कदम उठाएंगे योगा या जीम या कोई ना कोई एक्ससाइज कोई ना कोई एक्टिविटी आप अप्रेल में 100% जॉइन करने वाले साथी साथ कुछ कुम्राशी वाले बुरी आदतों को कंट्रोल खान पीन को कंट्रोल करने वाले हैं बहुत इस्टिक डाइट फोलो करने वाले हैं आपका अप्रेल के अंदर पूरा फोकस हेल्थ को ठीक करने में हो गई अच्छी बात है जो शनी और मंगल आपको सताएंगे ना हेल्थ में तभी आप कुछ हे पैना इसकी सती कुम्राशुई की अप्रेल में दो भागों में बढ़ती है जी हां पहली एक तारिक से 14 अप्रेल तक देखा जाए तो आपके धनबाओं में लज्जी दोश बन रहा है यानि बेफाल्तु के खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ सकते हैं और आपका EMI बाउं है वो बिगड सकता है यानि 14 अप्रेल तक आप हैंड टू माउट वाली इस्तती पे रहेंगे यानि बहुत ज़्यादा धनकी इस्तती खराब रहेगी 15 तारिक से जी हां 15 तारिक से और 30 अप्रेल के बीच में यह जो 15-16 दिन है इसमें आपका भाग्ये साथवे आसमान पे रहेगा तीन बड़े लाब कहीं न कहीं कुमराशी को होते वे नजर आ रहा है पहला सरकारी योजना से आपको लाब होगा या फिर 15 तारिक के बाद आपके शहर में कोई लखी ड्रो कोई सरकारी योजना निकल रही है तो उसमें आपको भरने से लाब होगा लखी ड्रो रहेगी आपको कोई राय देगी और उससे बड़ा लाब होने वाला तीसरा देखा जाए तो आचाना किसी काम से आपको लाब हो गया एक्स्ट्रा इंकम के आपके 15 अप्रेल के बाद योग बनते हैं तो खुल मिला के 15 अप्रेल से पहले तो भाई कुमराशी की स्थती पूरे अप्रेल में वकरी रहने वाले पहला इसका लाब होगा कि आपके जो भाई बैन से या मित्रों से या रिष्तेदारों से जो रिलेशन बिगड़ गए है वो रिलेशन की शुरुवात होगी और पुराना रूठा हुआ व्यक्ति या पुराना कोई व्यक्ति है जो आ ये जो गुरुत रित्य में बुद्ध रित्य में और बुद्ध की जो बुद्ध वकरी है अप्रेल के अंदर तो आपके रूठेवे रिलेशन फिर अच्छे होने के योग बनते हैं और रिष्तेदारी में भाई भेन या आपकी जो जान पैचाने उसमें कोई मांगली काम क कोई रुकावा काम का भी न्यूज आपको सुना ही देगी अब चौथी कटना के बारे में बात कले तो चौथी कटना है जो बुद्ध पूरे महीने अप्रेल में वकरी होने जा रहे हैं इससे विदेश समंदी रुकावा काम कुमराशी का बन सकता है विदेश जाने के कुमराशी की होगी यानि कुमराशी वाले अपने हल में चैन से नहीं बैठने वाले बुद्ध वकरी है तो कभी इस सहर की कभी उस सहर की कभी दूर की यात्रह आप करते रहेंगे कुछ लोगों की विदेश की यात्रह होगी कुछ लोगों के विदेश के काम बनते वे नज तो कहीना कहीन अप्रेल का महिना परिवार में रिलेशन ठीक है लेकिन परिवार में घर के अंदर कुछ खर्चे बढ़ जाएंगे आपके जैसे वहान पे खर्चा बिजली पे खर्चा बढ़ जाएगा एक अप्रेल में लक्ट्रोनिक आइटम अचाना खराब होगी उसको या फिर नई एलक्रोनिक आइटम आप घर के लिए ले सकते हैं यानि परिवार में थोड़ा खर्चा जादा है साथी साथ चटी गटना के बारे में बात करें तो चटी गटना होगी उन लोगों पर इफेक्ट डालेगी जिन की जिन कुम्राशी वालों की संतान है यदि मैना संतान का दो बड़ी गटना देने वाला है पहली गटना जो छोड़ी संतान है 17 से कम उमर की संतान है उनका स्वेमी है उस्थानIR गुल मिलाके अप्रेल का महीना आपकी चाहे चोटी संतानों चाहे आपकी बड़ी संतानों आपके लिए बड़ा लाब करी है अब सात्वी गटना के बारे में बात कर लेते हैं तो इसका सम्भन उनकुमराजी से जो स्टूडेंट है विद्यारती ध्यान से सुनें अप्रेल क महीना विद्यारतियों के लिए बहुत लखी डायक रहेगा यानि पहली घटना अप्रेल के अंदर होगी काम में और मैंनत में सफलता मिलेगी जो आप मैंनत कर रहें उसका अच्छा प्रतिफल अप्रेल में मिलेगा कोई गुड न्यूस नहीं देगी दूसरा घर या होस्टल का स्थान परिवर्तन होगा प्लेश चेंज के यूग भी आपके बनते हैं प्रभुजी मैं आप से पूछना चाहता हूं कि आप गुरुजी से जुड़े हैं और आपने कुछ रेमेंडी भी करी हैं तो इसका कुछ आपके जीवन में कुछ परिवर्तन या कुछ लाव क्या मिला है कुछ बताईए जैसी मैं गुरुजी से मिला था मेरे दोस्त ने गुरुजी का रेफरेंस द दिया था जैंड गुरु जीने मुझे कुछ उपाई बताई थे जैसे सब्सक्राइüzik सब्सक्राइब जिए नार्च मेरे मेरे कंणा गुरुजी तो उसका असार कुमराशी वाले उन पे होगा जो नौकरी करते हैं यानि जॉब करते हैं तो कही ना कही चंद्रमा इस भाव के स्वामी है और चंद्रमा अप्रेल में लाब भाव में बैठे हैं जैसे इसका नाम है लाब भाव यानि तीन बड़े लाब नौकरी में कुमराश के महीने में, दूसरा बड़ा प्रोजेक्ट आपको मिलेगा, तीसरा मन चाहा काम मिलेगा और सीनियर आपकी तारीफ करते करते नहीं ठकेंगे यानि अप्रेल के महिने में हाई सेल भी रहेगी और आपके यह नेम फेम में भी बृद्धी होगी अप्रेल का महिना नौकरी वालों के लिए सबसे अच्छा महिना है इसी प्रकार से नवी गटना के बारे में बात करें तो सूरिय राहू की जो यूति आपके दामपत्य जीवन में बैटी है यानि दामपत्य जीवन के स्वामी सूरिय राहू के साथ में बैटे तो कही न कही अप्रेल का महिना दामपत्य जीवन में भी दो भागों में बटेगा पहले हम बात कर लेते हैं लव कपल प्रेमी प्रेमी का की तो दो भागों में यह महिना बट रहा है एक तारिक से लेका 13 अप्रेल तक तो भई खराब है बहुत से आपके पार्टनर के बाद विवाद हो सकते हैं पार्टनर को infection की समस्या हो सकती है तो चारोग हो सकते है यानि आपका पार्टनर अपने करियर से भी परिशान रहेगा वहां भी अनबन रहेगी साथी साथ हेल से भी परिशान रहेगा 13 अप्रेल ता 14 अप्रेल से सूर्य का ट्रांजिट हो जाएगा यानि यह यूती टूड जाएगी तो 14 तारिक से लेका 30 अप्रेल के बीच में आपके पार्टनर को कोई बड़ी खुश खबरी मिलेगी हो वो आपको सुनाने वाला है पार्टन कही जो आपका पार्टनर है उनके माता पिता की हेल्थ गर्बड रह सकती है आपका पार्टनर अपने माता पिता की हेल्थ को लेकर परिशान रह सकता है साथी साथ पार्टनर का वाहन पे खर्चा होगा उनके गैजिट मोबाइल खराब हो सकते उस पे खर्चा होगा तो खर प्रोजक्ट चेंज हो सकता है इस्थान परिवर्तन के योग है या आपके पार्टन को यात्रा करनी पड़ सकती है उसके प्रबल योग बन रहे हैं तो कुल मिला के आपके पार्टनर के जीवन में बड़ा परिवर्तन 14 अप्रेल के बाद नजर आ रहा है अब दसवी घटना के बारे में बात कर लेते हैं तो अस्टम भाव में अप्रेल में केतु विराजमान है यानि आपके ससुराल पक्ष में कुछ मांगली काम में आपको जाना पड़ सकता है ऐसा योग नजर आ रहा है या फिर अप्रेल के महिने में आपको गाउं की यात्रा या पैतरी गाउं के चक्कर अचानक लगाने पड़ सकते हैं अप्रेल में ऐसा योग बन रहा है ग्यारवी और अंतीम घटना उनके लिए लाब कारी है जो वियापार करते हैं अपनी दुकान चलाते हैं या अपनी फैक्री चलाते हैं तो मंगल शनी का यहां पर योग बन काम में बहुत अची अप्रेल में बडोतरी रहेगी काम में तो आप भीजी रहेंगे SKLR के ओटर पे बसनी मैंट को लगी मखी जाएगा कभी जनेटर का काम करणा पड़ेगा और कभी करम चारी ही आपस में लढ़ मर जाएन यानि करम चारियों में तनाव पूरे अप्रेल में रहने वाला है तो कुल मिलाके व्यापारियों के थोड़े तनाव में ब्रिद्धी होती भी नजर आ रही है तो मित्रो इस कारे करम में बाइतना ही मुझे दीजे जाया जै माता दी